हेलो फ्रेंड वेलकम टो एम्टिवी किचन आज हम बनाएंगे वेजिटेबल इडली यह बहुत ही स्वादिश्ट बनती है आप इसे जुरू ट्राई करें स्टार्ट करते हैं एक बावल में एक कप सूजी ले रही हूं मैं एक बड़ा चम्मस दगी का एड़ करेंगे इसमें नमक डाल देंगे फूरी सी धनिया पती डाल देंगे अचे से मिक्स कर लेंगे अब पानी डालते हुए हमने बैटर बनाना है जैसे इडली का बैटर बनाते हैं अब इसे दो से तीन मिनट तक रेस्ट करने देंगे कडाई में मैंने कूकिंग ओर लिया है राई दाना डाल देंगे अच्छे से गरम होने देंगे राई को पहले अब इसमें अनियन डाल देंगे अनियन को घुल लेंगे टांस्पेरेंट होने तक शिंवला मीर्च गाजर बीम्स और हरी मीर्च एड़ करिए मैंने पत्ता गोभी भी डाल देंगे वेजिटेबल्स आप अपनी च्वाइस के ले सकते हैं लाल मिर्च का पोडर एड़ कर देंगे नमक डाल देंगे according to your taste रेड चिली सोस डाल रही हूं मैं ये ओप्षनल है सोया सोस डाल देंगे ये भी ओप्षनल है आप इसके बिना भी बना सकते हैं एक चमच विनेगर डाल रही हूं मैं अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबको अब इसे ढखके दो मिनट तक पकने देंगे दो मिनट बाद इसे चला लेंगे फिर से सबजियों को मैं ज्यादा नहीं पकाना थोड़ा सा करंच रखना है सबजियों में एक मिनट के लिए मैं फिर से ढखके रख रही हूं इसे सबजी हमारी कुख हो चुकी है अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे इसे ढखके रख देंगे अब हम इडली बनाते हैं इडली मैं माइक्रोवेव के सांचे में बना रही हूं इसे ओल से ग्रीस कर लेंगे अच्छे से इस बाउल में मैं हाफ गिलास पानी एड़ करूंगी और इसे माइक्रोवेव में रख दूंगी अब हम बैटर चेक कर लेते हैं सूजी फूल चुकी है फूरासा पानी में इसमें और अड़ कर रही हूं एक पैकट इनो का अड़ कर देंगे एक चमज पानी डालेंगे इनो का एक्टिवेट करने के लिए बैटर हमारा रेड़ी है देखे फलफी बैटर हो गया विल्कुल यहां पर मैं इडली बिल्कुल छोटे साइज में बनाऊंगी इसलिए मैं बैटर थोड़ा थोड़ा डालोंगी मार्किट में चोटी इडली के सांचे भी अबलेबल है और मैं आपको इसी से बनाना बताती हूं यह देखे थोड़ा थोड़ा बैटर भरिये ताकि आपकी छोटी छोटी इडली रेडी हों अब मैं इसे माइक्रोवेब में रख दूँगी इस लिट से कवर कर दूँगी बागी इडली मैं आपको फूकर में बनाना दिखाऊंगी इसको भी ओल से ग्रीस कर लेंगे कुकर में आदा गिलास पानी डाल देंगे और इडली स्टैंड को केरफूल में रख देंगे विसल की निकाल देंगे कुकर की और ढग कर मीडियूं फ्लेम पे 5 मिनट तक पकने देंगे shop माईक्रो वेव वाली इड्ली हमारी रेडी है इसे मैंने 3 रिन तक माईक्रो वेव बता कर रहा कुकर वाली इडलीस भी हमारी रेडी है इनको भी डी मौट कर देंगे मैं सारी इडलीस रेडी कर लोंगे यह देखे दिखने में बहुत सुनर लगती है यह अब हम गया सउन करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक मिनट तक भून लेंगे इसको उपर से धनिया पति डाल देंगे वेज़िटेबल इडली हमारी रेडी है अगर आपको छोटी इडली नहीं बनाने आप बड़ी इडली ही बनाएं और इसको फोर पीस में कट कर लें और फिर वेज़िटेबल में एड़ कर दें यह देखिए ऐसे अब हम इडली को सर्फ करते हैं यह जितनी देखने में अच्छी लग रही है खाने में उससे भी ज्यादा अच्छी होती है आप इसे जरूर ट्राई करें इट्स रेडी टू इट थेंक यू फॉर वाचेंग एम टीवी किचन